Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग एक बहुत ही शानदार math puzzle को सॉल्व करना सीखेंगे जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा। जी हाँ दोस्तों, यह क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है जिसके वजह से 90 टू 95 परसेंट लोग इस puzzle को सॉल्व नहीं कर पाए हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको हम 8 से 10 सेकंड का समय देते हैं, आप इस puzzle को सॉल्व करके इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए और अधिक समय चाहिए तो आप इस वीडियो को पॉज करके भी सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर puzzle है कि चार प्लस पाँच बराबर नौ, छः प्लस बारह बराबर छत्तीस, आठ प्लस तेरह बराबर उनचास, तो दस प्लस सत्रह बराबर कितना होगा यह आपको बताना है। और दोस्तों यहाँ पर प्लस का चिन्ह लगा हुआ है सभी में, इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि यहाँ पर जोड़ने पर ही नौ आया है। यहाँ पर आपको जोड़ घटाव गुना भाग कुछ भी करके इस puzzle को सॉल्व करना है। यानी जिस लॉजिक से यहाँ पर चार प्लस पाँच बराबर नौ आएगा उसी लॉजिक से यहाँ पर छः प्लस बारह बराबर छत्तीस आना चाहिए और उसी लॉजिक से यहाँ पर आठ प्लस तेरह बराबर उनचास भी आना चाहिए। तो देखिए उसी लॉजिक को अगर इसमें भी लगाएंगे ना तो आपका सही आंसर निकल कर आ जाएगा इस puzzle का, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको यह बताते हैं कि अधिकतर लोग इस puzzle को किस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो देखिए कुछ लोग यह सोचते हैं कि यहाँ पर देखिए चार है और यहाँ पर पाँच है, तो इस दोनों को अगर जोड़ देते हैं तो यहाँ पर नौ आ जाएगा। तो यह पहला लॉजिक है। तो देखिए यह सही बात है कि यहाँ पर चार और पाँच को जोड़ने पर नौ आ जा रहा है, तो यही लॉजिक अगर इसमें और इसमें भी काम कर जाएगा ना तो इसी लॉजिक से यह puzzle सॉल्व हो जाएगा। लेकिन देखिए इस लॉजिक को अगर यहाँ पर अप्लाई करते हैं, यानी छः और बारह को जोड़ते हैं कि तो, तो कितना आ जाएगा, तो अठारह आ जाएगा। लेकिन देखिए यहाँ पर अठारह नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पर छत्तीस लिखा हुआ है, ठीक है। यानी यह लॉजिक इसमें तो काम कर गया लेकिन इसमें फेल हो गया, तो इस लॉजिक से यह puzzle सॉल्व नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए कुछ लोग यह भी सोचते हैं कि देखिए सीधा अगर दूसरे पर नंबर पर देखते हैं तो यहाँ पर देखिए छः और बारह को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा अठारह, और इस अठारह का अगर दो गुना कर देते हैं तो देखिए कितना आ जाएगा, तो छत्तीस आ जाएगा। तो देखिए इस लॉजिक से भी यहाँ पर यहाँ पर काम किया जा रहा है क्योंकि छः प्लस बारह बराबर अठारह आ गया और अठारह का दो गुना कर दिए तो छत्तीस आ गया। लेकिन देखिए यही लॉजिक इसमें लगाते हैं तो देखिए आठ और तेरह को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तो इक्कीस आ जाएगा, और इक्कीस का दो गुना करेंगे तो यहाँ पर बयालीस आ जाएगा। लेकिन देखिए यहाँ पर बयालीस नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पर उनचास लिखा हुआ है। तो यह लॉजिक इसमें काम कर गया लेकिन इसमें ही फेल हो गया, यानी इसका मतलब क्या है, तो इस लॉजिक से यह puzzle सॉल्व नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि यह puzzle किस लॉजिक से सॉल्व होगा, ठीक है। तो देखिए आपको समझाने के लिए यहाँ पर चार को हम ए मान लेते हैं और पाँच को बी मान लेते हैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है, तो इस लॉजिक से सॉल्व करने के लिए यहाँ पर ए प्लस बी करना है और उसमें तीन से भाग करना है और इसका स्क्वायर करना है, ठीक है। देखिए हर puzzle में अलग अलग लॉजिक लग सकता है, लेकिन इस puzzle में यही लॉजिक काम करने वाला है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर करके देखते हैं, तो एक जगह पर यहाँ पर क्या है, तो चार है, तो यहाँ पर चार रख देते हैं, और बी के जगह पर पाँच है तो यहाँ पर पाँच रख देंगे और बटा तीन करके इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर चार और पाँच को जोड़ेंगे तो कितना जाएगा, तो नौ, और नौ में तीन से भाग करेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे। तो देखिए नौ में तीन से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो तीन आ जाएगा, और इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर देखिए तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो नौ आ जाएगा। यानी यह लॉजिक इसमें देखिए काम कर जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर नौ आ जा रहा है और यहाँ पर नौ ही लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए इसी लॉजिक को इसमें भी अप्लाई करके पहले देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या करना है, तो ए प्लस बी बटा तीन करना है। तो ए के जगह पर यहाँ पर छः मान लेते हैं और प्लस बारह करेंगे और इसमें तीन से भाग करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बारह और छः को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर इसको जोड़ने पर अठारह आ जाएगा और इस अठारह में तीन से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो तीन छः का अठारह, छः बार में कट जाएगा, ठीक है। और छः का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर छत्तीस आ जाएगा। देखिए यह लॉजिक इसमें भी काम कर गया, क्योंकि यहाँ पर छत्तीस आया है और यहाँ भी यहाँ पर छत्तीस ही लिखा हुआ है, ठीक है। और देखिए इस तीसरे में भी अप्लाई करके देखेंगे पहले। तो देखिए यहाँ पर क्या करना है, तो ए प्लस बी बटा तीन का स्क्वायर करना है। तो यहाँ पर ए के जगह पर आठ रखेंगे और प्लस बी के जगह पर तेरह रखेंगे और बटा में तीन करेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर तेरह और आठ को जोड़ेंगे तो इक्कीस आ जाएगा और इक्कीस में तीन से भाग करके और स्क्वायर करना है। तो देखिए तीन से भाग करेंगे तो यह सात बार में कट जाएगा और सात का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो उनचास आ जाएगा। तो देखिए यह लॉजिक इसमें भी काम कर गया, यहाँ पर यहाँ पर उनचास आ ही गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जब यह लॉजिक इस तीनों में काम कर गया तो इसी लॉजिक से यह puzzle सॉल्व होने वाला है। तो देखिए करके देखते हैं, यहाँ पर क्या करना है, तो ए प्लस बी और बटा तीन का स्क्वायर करना है, ठीक है। तो देखिए ए यहाँ पर इसको मान लेते हैं और बी इसको मान लेते हैं। तो ए बराबर दस है तो दस रखेंगे, प्लस बी बराबर सत्रह है तो सत्रह रखेंगे और बटा तीन करेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो देखिए दस और सत्रह को जोड़ेंगे तो कितना जाएगा, तो सत्ताईस, और सत्ताईस में तीन से भाग करके और स्क्वायर करना है। तो देखिए इसमें तीन से भाग करेंगे तो तीन नवा कितना हो जाएगा, तो सत्ताईस हो जाएगा, यानी नौ बार में कटेगा और नौ का स्क्वायर करेंगे तो कितना जाएगा, तो इक्यासी आ जाएगा, ठीक है। यानी अगर यहाँ पर चार प्लस पाँच बराबर नौ, छः प्लस बारह बराबर छत्तीस, आठ प्लस तेरह बराबर उनचास है, तो दस प्लस सत्रह बराबर कितना आ जाएगा, तो इक्यासी आ जाएगा, ठीक है। और यही इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप इस puzzle को बहुत ही अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।